कि अज़िए विडियो गाइज से स्टार्ट होने वाला हमारे चत में शीर्स लगाने का काम तो गाइज उससे पहले में आपको दिखाता हूं कि नौर के टरिशनल कल्चर के बारे में थोड़ा सा ऐसे यहां पे कोई भी शुपकार करने से पहले अपने इस देवता की पूजा की जाती है तो चलिए दिखाते हैं गाइज यह चत का काम चला हमारा भावनेगर में जो कि डिस्टिक की नौर में आता है और यह पारंपर इक तरीके से पूजा की जा रही है अपने इस देव की की जाता है तो आज से हमने शुरू करा है शीट लगाना आज हमारे दौनों छज्जे कुप्लीट हो चुके हैं दिस चज्जा इस चज्जा इस चज्जा अज अज हमने सोचा था काम काफी हद तक निपटा देंगे पर अनफॉर्चुनेटली बहुत जाला बारिश हो रही है आज तो इस हिसाब से आज हमारा कुछ भी काम फिला तो नहीं हो पाएगा लच्जी होता है पोड़ी देर में अब बहुत जाला बारिश हो रही है और कि अज़ी सोच रहे थे इस काम को फिनिश करने का टाइम उतना ही जाला बढ़ रहा है देखते हैं तो गाई जैसा मैंने पिछले दिन के बारे में आपको बताया था कल बहुत जाला बारिश हो रही थी सो कल हमारा काम अच्छे से नहीं हो पाया जिसी साबस हमने सोचा था क कल हम काफी हद तक च्छत का काम निपटा देंगे तो अनफॉटनेटली काफी कम कायम हो अगल काफी लेट बारीश रुप ही है तो आज मौसम काफी सही है तो भी बहुत जादा यहां पे और दिन को तो भाई साब अत्ती हो जाती है च्छत के ऊपर तो भाई देखते हैं आज हम कितना इसे कंप्रीट करते हैं ठीक है वीडियो में बने रही है आज हम कितना इसे कंप्रीट करते हैं आज हम च्छत के बैक सेड में शीट्स लगाने और उसके बाद हमें लगानी है सारे गेबल शीट्स आज हम कितना इसे कंप्रीट करते हैं आज हो यह बहुत जादा आई बारिश और हमारा एक गेवर रह गया ताबन करने के लिए इसमें शीट्स लगाने को रह गई थी बड़ आज बारिश ने इतना हमारा काम खराब कर दिया हमने तो चाथा कि आज हमारा काम हो जाएगा फिनिश चत्का बटी बारिश अब आज हमें कुछ भी करना इन देगी तो आज हम लगें फिलाल फाइवर लगाने तो देखते हैं कब तक बारिश रुखती हैं उसके बाद हम गेवल में शीट्स लगाने का काम भी कर देंगे उतने में हमारा जुका बचा हुआ काम है थोड़ा सा ये फाइवर लगाने का हुआ लगाने का फाइनली गाइज हमारी छट का काम हो चुका है कम्प्लेट सो कमेंट में बताइएगा कैसी लग रहे हमारी छट सब्सक्राइब लगाने चाहता हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना नंबर और अपना इंस्ट्रग्राम एकाउंट का लिंक दे रखा है तो प्लीज फॉलो मी और सो न इंस्ट्रग्राम